नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ नेहा दुबे। बुलेटिन की शुरुआत इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। बड़ी खबर पर लगातार हम बने हुए हैं और पल पल की अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। बता दें आपको कि विधानसभा चुनाव से जुड़ी हुई बड़ी खबर, 288 सीटों पर महाराष्ट्र में वोटिंग लगातार जारी है और ऐसे में अजीत पवार ने बारामती में डाले हैं वोट। सुप्रिया सुले ने बारामती में अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया है। अभिनेताओं में वोट को लेकर खासा उत्साह देखा जा रहा है। मुंबई में बॉलीवुड कलाकारों ने किया है मतदान। एक्टर अक्षय कुमार ने भी अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया। अभिनेता राजकुमार राव ने वोट डाला है। सचिन तेंदुलकर ने डाला है वोट और परिवार के साथ अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया है। मोहन भागवत ने नागपुर में वोट डाले हैं और बीजेपी नेता किरीट सोमैया ने परिवार संग डाला है वोट। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव की 288 विधानसभा सीटों के लिए आज सिंगल फेज में वोटिंग जारी है। तो सुबह 8 बजे तक फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हुए कई जो सितारे हैं उन्होंने अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया। अक्षय कुमार, राजकुमार राव, फरहान अख्तर अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने पहुंचे। सचिन तेंदुलकर ने भी अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया, परिवार के साथ वो यहां पर पहुंचे। और ज्यादा जानकारी के साथ इनपुट हेड राजीव शर्मा जी हमारे साथ सीधे जुड़ गए हैं। राजीव जी, जानना चाहेंगे आपसे कि फिलहाल क्या स्थिति बनी हुई है, कितने परसेंट अभी तक वोटिंग हुई है, कितनी ज्यादा भीड़ भाड़, कितना उत्साह लोगों में नजर आ रहा है?
देखिए नेहा, आज ये जो झारखंड और महाराष्ट्र में जो वोटिंग शुरू हुई है, इससे पहले दो कांड हो चुके हैं। एक है कैश फॉर वोट और दूसरा है बिटकॉइन बॉम्ब। तो ये इनके बीच में महाराष्ट्र और झारखंड की मतदान हो रहा है। खासतौर से जो महाराष्ट्र का मतदान है वो बहुत ज्यादा रोचक हो चुका है इन दो बड़े बम फटने के बाद में। इसके बावजूद जो है वो महाराष्ट्र में भी वोटिंग ठीक ठाक चल रही है और झारखंड में तो बम्पर वोटिंग चल रही है। झारखंड के जामतारा, रांची और कई जगह से हम लोगों को जो सूचनाएं मिल रही हैं उस पर सुबह 5 बजे से लोगों की लाइनें लगी हुई थी वोट डालने के लिए। तो लोगों में बहुत ज्यादा उत्साह है। खासतौर से झारखंड की जो आज 38 सीटों के लिए मतदान हो रहा है उसमें व्यापक लोगों में उत्साह है और लोग बढ़ चढ़ करके हिस्सा ले रहे हैं। और इसी तरीके से महाराष्ट्र में भी जो अंदरूनी महाराष्ट्र है उसमें भी लोग बहुत आगे आकर के चुनाव मतदान कर रहे हैं। और जैसे कि सारे लोगों को मालूम ही है कि संघ प्रमुख मोहन भागवत और इसके अलावा आपके सचिन तेंदुलकर और बॉलीवुड सेलिब्रिटीज में राजकुमार राव, ऐसे लोगों ने आकर के वोटिंग किया है और कहा है भाई सारे काम छोड़ो, पहले नाश्ता पानी छोड़ो, सबसे पहले आकर के वोट करो। हालांकि महाराष्ट्र में जो इस समय तक की वोटिंग है वो थोड़ा सा सुस्त दिखाई दे रही है। सुबह 9 बजे तक 12.71% वोटिंग जो है ये महाराष्ट्र में हुई है। जो शहरी इलाके हैं उनमें वोटिंग कुछ कम है, लेकिन जो अंदरूनी महाराष्ट्र उसमें ठीक ठाक वोटिंग होती हुई दिखाई दे रही है। सुप्रिया सुले भी अपना वोट डाल चुकी हैं और इस तरीके से अभी तक जो मिला करके देखा जाए वहां पर जो है वो दोनों ही जगह झारखंड और महाराष्ट्र में जो है वो वोटिंग ठीक ठाक चल रही है। एक खबर जो है वो निशिकांत दुबे ने एक ट्वीट किया है अभी और उन्होंने ये कहा है कि झारखंड का मधुपुर विधानसभा क्षेत्र है जहां पर झारखंड मुक्ति मोर्चा के में मंत्री रहे हाफिज सईद का कोई रिश्तेदार है, वो पैसे बांट रहा है।
जी
ऐसी उन्होंने शिकायत जो है वो चुनाव आयोग से की है।
जी।
तो ये अभी तक की सारी चीजें हैं। और जो मुंबई की बात करें खासतौर से हम लोग, तो मुंबई में अक्षय कुमार ने, राजकुमार राव ने, कबीर खान ने, इन लोगों ने आकर के वोट डाले हैं। और जो आरबीआई के गवर्नर है शशिकांत दास, वो भी अपनी पत्नी के साथ में वोट डाल चुके हैं। बीजेपी के किरीट सोमैया अपना वोट काफी देर पहले डाल चुके हैं। तो ये सारी चीज चल रही है। और फिर से मैं इस बात को दोहराऊंगा कि जो बिटकॉइन बॉम्ब और जो ये कैश फॉर बॉट वाला जो कांड हुआ है कल विनोद तावड़े का, वो और ये सुप्रिया सुले का जो आज ऑडियो लीक हुआ है, इसको लेकर के बहुत गहमा गहमी बढ़ गई है। एक तरीके से ये जो चुनाव है वो बहुत ज्यादा विवादों में घिरता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन हाँ, मतदान दोनों जगह चल रहा है। और एक खबर ये भी है कि सुप्रिया सुले ने बीजेपी प्रवक्ता को जो है वो अपनी मानहानि का नोटिस भेज दिया है। जी
ठीक है, लेकिन देखिए, क्योंकि महाराष्ट्र के संदर्भ में हम देखें तो पहला चरण और यही अंतिम चरण, तो ऐसे में राजीव जी, क्योंकि मुद्दे बहुत सारे हैं, लेकिन ऐसे दो तीन कौन से खास मुद्दे हैं जिसके आधार पर ये चुनाव लड़ा जा रहा है, या ये जो मुद्दे हैं वो हॉट मुद्दे रहे इस चुनावों में?
नेहा, यही तो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अभी तक जो जितने मुद्दे थे वो एक था सांप्रदायिकता का, धर्म के ध्रुवीकरण का, वोटों के ध्रुवीकरण का, लेकिन इन दोनों से ऊपर जो अब मुद्दे हो गए हैं वो दो मुद्दे इस समय चल रहे हैं। एक विनोद तावड़े का केस पर वोट कांड और दूसरा ये जो आज सुप्रिया सुले का बिटकॉइन बॉम्ब जो ऑडियो लीक हुआ है, ये इस पर हावी होते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन जो जनता है, मुझे लगता है कि इससे बहुत ज्यादा प्रभावित तो नहीं होगी जो आज के मुद्दे हैं, लेकिन जो पहले वाले जो मुद्दे हैं जिसमें धर्म के नाम पर जो वोटों का ध्रुवीकरण चल रहा था और दोनों ही तरफ से बहुत सारी कोशिश ऐसी की जा रही थी कि वोटों का ध्रुवीकरण कर लिया जाए धर्म और संप्रदाय के नाम पर, तो ये खास मुद्दा ये रहा है। जो जनता के मेन मुद्दे हैं, जो रोजगार का मुद्दा होता है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर का मुद्दा होता है, जो रोजी रोटी से जुड़े मुद्दे होते हैं, सुख सुविधाओं के मुद्दे होते हैं, स्वास्थ्य का है, शिक्षा का है, ये जो सारी चीजें, महंगाई का मुद्दा है, ये मुद्दे पहले तो जो ध्रुवीकरण का मुद्दा था उसमें दब गए और रही सही कसर कल शाम से जो चालू हुआ है कैश फॉर वोट और दूसरा ये बिटकॉइन बॉम्ब, इसके नीचे दबते हुए दिखाई दे रहे हैं।
बिल्कुल, जो असल मुद्दे हैं वो हमने देखा कि अक्सर चुनावों में गौण हो जाते हैं और जो मुद्दे बनते हैं वो मुद्दे बन जाते हैं जो कि हालिया वक्त में बयानबाजियों में रहते हैं। लेकिन राजीव जी, सवाल इस बात को लेकर है, देखिए ये चुनाव ये भी तय कर देगा, क्योंकि लगातार विपक्ष भी इस बात को कहता रहा कि अलोकतांत्रिक तरीके से ये जो मौजूदा सरकार है महायुति की, ये चल रही है। मामला कोर्ट तक पहुंचा, लेकिन जनता में क्या संदेश गया, जनता ने इसे किस तरह से भांपा, कि जनता ने इसे किस तरह से लिया है, ये चुनाव ये भी तय कर देगा कहीं ना कहीं।
जी बिल्कुल, हमेशा मतदान में जो होता है मतदाता ही राजा होता है, उसी के वोट से फाइनल होता है। और निश्चित रूप से झारखंड की और महाराष्ट्र की जनता ये तय करेगी कि वो किसको सत्ता में लाना चाहती है। नेहा, इसके साथ मैं आपको थोड़ा सा जो यूपी में 9 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव हो रहा है उसकी भी थोड़ी सी बात बता दूं मैं आपको। हालांकि यहाँ भी काफी जोशो खरोश से लोग मतदाता निकले हैं और जो देहात क्षेत्र की जो सीटें हैं उन पर ज्यादा वोटिंग देखी जा रही है। और मुरादाबाद में एक विधानसभा क्षेत्र कुंदरकी, जिस पर आज वोटिंग हो रही है, वहां से समाजवादी पार्टी के जो प्रत्याशी हैं हाजी रहमान, क्या मैं उनका नाम मैं भूल रहा हूं अभी, उन्होंने एक आरोप लगाया है कि उनके जो वोटर्स हैं उनको जाने नहीं दिया जा रहा है और इसको लेकर के उन्होंने शिकायत भी दर्ज कराई है। इसके अलावा फूलपुर में ठीक ठाक तरीके से वोटिंग चल रही है। अम्बेडकर नगर की जो विधानसभा क्षेत्र है उसमें भी वोटिंग सही चल रही है। और इसी तरीके से बाकी जगह जहां आज बाकी 9 विधानसभा क्षेत्र है वहां भी ठीक ठाक वोटिंग चल रही है। अभी कहीं से कोई किसी तरीके की कुंदरकी को छोड़कर कहीं और से कोई विवाद की स्थिति सामने नहीं आई है।
वायनाड में क्या स्थिति देखते हैं आप?
वायनाड में तो नेहा इसको एक तरफा चुनाव कहा जाएगा, लेकिन सबसे बड़ा कांग्रेस के लिए कहना चाहिए कि जो वायनाड चुनाव है वो ये विधानसभा चुनाव में बिल्कुल दब के रह गया है।
हालांकि उसमें माना तो ये जा रहा है कि अभी तक कि वो प्रियंका के फेवर में हवा बह रही थी, लेकिन वहां भी देखना होगा कि आखिर होता क्या है। लेकिन वायनाड बिल्कुल एकदम छुप गया है ये महाराष्ट्र और झारखंड को लेकर। खासतौर से जो महाराष्ट्र में कल से जो गतिविधियां हुई हैं उनको लेकर वायनाड की चर्चाएं जो है बिल्कुल दब गई हैं, कहीं दिखाई नहीं दे रही है मीडिया में।
भले ही चर्चाएं ना हो रही हो राजीव जी, लेकिन एक सही कहा आपने कि एक तरफा चुनाव ही है, क्योंकि जब एक बड़ा चेहरा सामने होता है तो जाहिर तौर पर लोग उसे प्राथमिकता भी देते हैं और उसको आगे भी बढ़ाते हैं। बहरहाल आप बने रहिए हमारे साथ और इस खबर पर हम लगातार बने हुए हैं, क्योंकि चुनाव लगातार हो रहा है। महाराष्ट्र में 288 सीटों पर चुनाव हो रहा है, जबकि झारखंड में दूसरे चरण का चुनाव हो रहा है, जबकि अलग अलग राज्यों में बाई इलेक्शन भी हो रहे हैं, यानी कि उपचुनाव भी हो रहा है। उत्तर प्रदेश में हो रहा है, केरल में भी वायनाड सीट पर हो रहा है और सभी की निगाहें इन तमाम सीटों पर। झारखंड में दूसरे चरण में वोटिंग लगातार जारी है। दूसरे चरण में 38 सीटों के लिए मतदान हो रहा है। बता दें आपको कि सीसीटीवी कैमरे से सभी बूथों की निगरानी हो रही है और मतदान केंद्र पर मतदाताओं की लंबी लंबी कतारें देखने के लिए मिल रही है। झारखंड में कुल 81 विधानसभा सीटों में 38 सीटों पर मतदान जारी है। यहाँ 13 नवंबर को 43 सीटों पर चुनाव हो चुका है। इसके नतीजे भी 23 नवंबर को घोषित किए जाएंगे। झारखंड में सत्तारूढ़ इंडिया ब्लॉक सत्ता में बने रहना चाहती है, तो वहीं एनडीए गठबंधन सत्ता पर काबिज होने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही है। तो दूसरे चरण का चुनाव बेहद अहम माना जा रहा है। बता दें आपको कि 38 सीटों पर यह मतदान हो रहा है। कई दिग्गजों की किस्मत दांव पर लगी हुई है। सीसीटीवी कैमरों से निगरानी की जा रही है और ऐसे में लंबी लंबी कतारें पोलिंग बूथ्स पर देखने के लिए मिल रही है, पोलिंग स्टेशन पर देखने के लिए मिल रही है। सबसे अच्छी बात यह है कि मतदाता बहुत जागरूक है अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने के लिए और लोकतंत्र के इस पर्व को मनाने के लिए झारखंड का मतदाता बढ़ चढ़ कर घरों से बाहर निकल रहा है और अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर रहा है। खासतौर पे जो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, देखिए महिलाएं, आधी आबादी किस तरह से घरों से बाहर निकल रही है। जामताड़ा की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं और ये तस्वीरों को देख के आप अंदाजा लगा सकते हैं कि लोग अपने अधिकार का इस्तेमाल करने के लिए, मताधिकार का इस्तेमाल करने के लिए कितने ज्यादा जागरूक हैं। और जब आधी आबादी घर से बाहर निकलती है तो जाहिर तौर पर ये भी एक बेहतर संदेश उस समाज को जाता है, देश को जाता है कि बढ़ चढ़कर जो महिलाएं हैं अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर रही हैं और अपने हक का इस्तेमाल कर रही हैं और एक मजबूत, एक सशक्त सरकार बनाने में अपनी अहम भूमिका निभा रही है।
राजीव शर्मा इनपुट हेड लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राजीव जी, कैसे देखते हैं झारखंड विधानसभा चुनाव में क्या स्थिति बनी हुई है फिलहाल?
जी नेहा, खासतौर से जो हम देखें झारखंड में बहुत अच्छा मतदान अभी तक का हो रहा है और जो सुबह 12 बजे 9 बजे तक की स्थिति है वहाँ 12.71% वोटिंग हो चुकी है। और जो कांग्रेस नेता rahul gandhi है उन्होंने सुबह एक ट्वीट भी किया है और उन्होंने कहा है कि भाई जो आपको 7 गारंटियां दी गई हैं उनको ध्यान में रखिएगा और आपके जल जंगल जमीन की रक्षा करेगा जो उनका इंडी गठबंधन है, इसलिए उसके लिए आप वोट करें। और झारखंड में जो जामतारा इलाका है उसमें तो बहुत ज्यादा उत्साह है। सुबह 5 बजे से लोग लाइन में अपना 5 बजे से लोग लाइन में लगे हुए हैं अपना वोट डालने के लिए। और इसी तरीके से रांची में भी जो है वो लंबी लंबी लाइनें देखी जा रही हैं। तो नेहा, एकदम एकदम मार्वलस चल रहा है इलेक्शन झारखंड में, वोटिंग जो चल रही है वो आप अगर महाराष्ट्र से तुलना करें तो झारखंड में बहुत ज्यादा वोटर्स निकल के बहुत तादाद में आ रहे हैं और वो वोट कर रहे हैं। और ये दूसरे चरण का मतदान चल रहा है झारखंड में, यहाँ 38 सीटों पर वोटिंग चल रही है और इसमें जो है 12 जिले आते हैं और 14,218 मतदान केंद्र हैं। तो इसको देख करके इन सारी चीजों को देख करके लगता है कि जो इस समय वोटर्स का जो उत्साह दिखाई दे रहा है, लगता है कि इस बार कुछ ना कुछ अच्छा ही परिणाम सामने आएगा। जिसकी भी सरकार बनेगी, मुझे ऐसा लगता है जो वोटर्स का जो उत्साह है उसको देख करके ऐसा लगता है जिसकी भी सरकार बनेगी वो अपने दम पर बननी चाहिए। हर बार की तरह ऐसा नहीं शायद ना हो इस बार कि किसी का दो दल को मिला करके सरकार बनना बने, लेकिन जब अब ये तो मतदान के बाद ही पता चलेगा जब मतगणना होगी। वह फिलहाल जो वोटर्स का उत्साह है वो देखते ही बनता है झारखंड में। और बाबूलाल मरांडी अपना वोट डाल चुके हैं, वह कुछ देर बाद है वो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन निकलेंगे, वो भी अपना वोट कास्ट करेंगे। तो ये सारी चीजें चल रही हैं अभी तक। और यहाँ ये जो अब देखिए, आपने कुछ देर पहले वायनाड की चर्चा की थी, तो प्रियंका गांधी वहां से वायनाड से लड़ रही है, लेकिन प्रियंका गांधी ने झारखंड में वोट करने के लिए उन्होंने ट्वीट किया है। तो अब देखिए कि सबका जो इंटरेस्ट है वो झारखंड में ज्यादा है, महाराष्ट्र में ज्यादा है, लेकिन वायनाड में नहीं। जो वायनाड की सांसद प्रत्याशी हैं कांग्रेस की, वो वायनाड के लिए नहीं, वो झारखंड के लिए वोट करने के लिए अपील कर रही हैं। तो अब माना जा सकता है कि कांग्रेस ने या जितने भी विपक्षी दल हैं उन्होंने समझ लिया है कि वायनाड में तो कांग्रेस उसको प्रियंका को जीतना ही है, तो इसलिए जो झारखंड में सारे लोग लगे हुए हैं या महाराष्ट्र में लगे हुए हैं। और आप ये देखिए कि झारखंड को लेकर के कांग्रेस कितनी संवेदनशील है कि एक तरफ rahul gandhi उस पर ट्वीट करते हैं, प्रियंका वाड्रा ट्वीट करती हैं, मल्लिकार्जुन जो है वो ट्वीट करते हैं।
जी।
तो इसको देखकर लग रहा है कि वो कांग्रेस ने अपना सारा ध्यान जो झारखंड पर केंद्रित कर रखा है महाराष्ट्र के अलावा। जी।
ये दूसरा फेज काफी महत्वपूर्ण कहा जा सकता है राजीव जी, क्योंकि इसमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, कल्पना सोरेन, बाबूलाल मरांडी, सुदेश महतो, रविंद्रनाथ महतो, दीपिका पांडे, हफीजुल हसन, सीता सोरेन, बसंत सोरेन समेत तमाम दिग्गजों की किस्मत दांव पर है।
डेफिनेटली ये जो है वो इम्पोर्टेंट है। और जो पहले चरण में वोट डाले गए थे उसके अपेक्षाकृत ये जो दूसरे चरण में इस समय वोटिंग हो रही है उसमें मतदाता ज्यादा निकल करके सामने आ रहे हैं और निश्चित रूप से जो दूसरे चरण के चुनाव हैं वो बहुत ज्यादा प्रभावी रहेंगे झारखंड की आगे आने वाली सियासत पर। जी।
ठीक है राजीव जी, आप बने रहिए हमारे साथ। ये देवघर की हम तस्वीरें अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं। आप देख सकते हैं पोलिंग बूथ की तस्वीर, जहां पर लोग अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने के लिए मतदान केंद्र पर पहुंच रहे हैं। सुरक्षा के मद्देनजर बेहतर इंतजामात किए गए हैं ताकि किसी भी तरह की दिक्कत लोगों को ना हो और बेहतर तरीके से वो इस लोकतंत्र के पर्व को मना पाए। क्या कुछ यहाँ के लोगों का कहना है, सुनवाते हैं आपको।
मुझे ये कहना है कि ये बहुत बड़ा महापर्व है और इसमें सबको सम्मिलित होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर देश को आगे बढ़ाना है तो हम लोग को एकजुट होना पड़ता है और वो पढ़ना चाहिए, लोगों को करना चाहिए अपना अधिकार का सही उपयोग।
वो आके अपना वोट दे दो।
आज तो घर का काम वाम भी।
और हम बोलते हैं कि हमारा घर के सामने नाली होना चाहिए, नाली नहीं है, इसीलिए हमको पानी निकालने में बहुत दिक्कत होता है।
और चलिए इस बीच एक बड़ी खबर का रुख कर रहे हैं यूपी उपचुनाव से जुड़े हुए। दरअसल यूपी उपचुनाव में भी मतदान लगातार जारी है। 9 सीटों पर उपचुनाव के लिए मतदान हो रहा है। सुबह 9 बजे से कुंदरकी में सबसे ज्यादा वोटिंग हुई है। बता दें आपको यहाँ पर 13.59% मतदान हुआ है और इस मामले पर गाजियाबाद सबसे फिसड्डी साबित हो रहा है। यूपी में आज विधानसभा चुनाव की 9 या आपको बता दें कि उपचुनाव में 9 सीटों पर ये वोटिंग हो रही है। इस बार वोटिंग में सत्तारूढ़ बीजेपी और विपक्षी समाजवादी पार्टी की साख दांव पर है और बीजेपी की तरफ से सीएम योगी आदित्यनाथ ने मोर्चा संभाला था, जबकि अखिलेश यादव ने सपा की तरफ से मोर्चा संभाला। तो जाहिर तौर पर दोनों ही पार्टियों ने एड़ी चोटी का जोर लगाया था इस चुनाव में फतह हासिल करने के लिए, लेकिन वाकई किसकी मेहनत रंग लाई ये तो पता चलेगा। फिलहाल आपको बता दें कि ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, तस्वीरें यूपी उपचुनाव की, जहां पर 9 सीटों पर मतदान लगातार हो रहा है। ये 9 सीटें वो है जो किसी न किसी वजह से खाली हुई और उन सीटों पर ये मतदान लगातार हो रहा है और ऐसे में सभी की निगाहें इन 9 सीटों पर है, क्योंकि ये 9 सीटें जो है वो तय करेगी कि आगे जो चुनाव होगा उत्तर प्रदेश में उसकी रूपरेखा क्या होगी या लोगों का जो रुझान है वो किस तरफ है। राजीव जी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं, इनपुट हेड हमारे साथ। राजीव जी, जानना चाहेंगे आपसे कि फिलहाल ये 9 सीटें योगी आदित्यनाथ की साख के लिए कितनी महत्वपूर्ण है और क्योंकि अखिलेश यादव ने भी पूरा दमखम लगाया चुनाव प्रचार में, तो समाजवादी पार्टी में एक नई जान फूंकने के लिए ये कितनी जरूरी है समाजवादी पार्टी को ये 9 सीटें जीतना?
देखिए, ये जो 9 सीटें हैं इनमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट थी मिल्कीपुर, जिसमें हाई कोर्ट में एक याचिका होने के कारण वहाँ चुनाव अभी नहीं हुआ है। ये बाकी जो ये सीटें हैं इनमें 7 मतलब इसमें पांच सीटें बीजेपी की और 4 जो हैं वो समाजवादी पार्टी के विपक्ष के पास में थी। अब इसमें ये इसलिए ये प्रतिष्ठा का प्रश्न बना हुआ है कि इसमें जो ज्यादा सीटें जीत ले जाएगा वो इस समय राजा कहलाएगा, क्योंकि लोकसभा चुनावों में जिस तरीके से बीजेपी को शिकस्त का सामना करना पड़ा था, अब ये उसकी भरपाई करने का समय है। अगर बीजेपी इसमें अच्छा परफॉर्मेंस करती है तो उनका जो सम्मान है वो बचा रहेगा, खास तौर से सीएम योगी आदित्यनाथ का। तो इसलिए योगी आदित्यनाथ ने सारी सीटों पर बहुत मेहनत की है, चाहे वो गाजियाबाद सीट हो, मझवा हो, खैर हो, करहल हो, खरेठी हो, फूलपुर हो, मीरापुर हो, सीसामई हो, कुंदरकी हो, सब जगह योगी आदित्यनाथ पहुंचे हैं। उन्होंने सभाएं की हैं और बहुत कोशिश की है कि मतदाता निकल करके आए। जो लोकसभा चुनाव में क्या हुआ था कि जो बीजेपी का वोटर था वो वोट करने ही नहीं गया था, तो इस बार ये कोशिश की गई है, बीजेपी ने अपने पूरे जितने भी अनुषांगिक संगठन है उनको भी झोंक दिया, उन्होंने कहा किसी भी तरीके से मतदाता निकल करके आए। और इसी तरीके से आप ये देखें कि समाजवादी पार्टी ने भी अपनी पूरी दमखम लगा रखी है। समाजवादी पार्टी और कांग्रेस में थोड़ा सा विवाद हुआ था सीटों को लेकर के, हालांकि बाद में ये हुआ कि अखिलेश यादव ने ये बयान दिया कि सब हम जीत के लिए लड़ रहे हैं, तो जीत के लिए हम लोग जो हैं वो प्रत्याशी उतारे कांग्रेस या ना उतारे, लेकिन हमारा गठबंधन बना हुआ है। इसी तरीके का जो विचार था वो कांग्रेस की तरफ से भी आया। तो देखा जाए तो सीधे सीधे ये जो यहाँ चुनाव है, जो लड़ाई है 9 की 9 सीटों पर, वो बीजेपी और
चलिए, वाकई बहुत महत्वपूर्ण है दोनों ही पार्टियों के लिए। बहरहाल बहुत शुक्रिया आपका राजीव जी हमारे साथ सीधे फोन लाइन पर जुड़ने के लिए। वहीं यूपी उपचुनाव को लेकर वोटिंग जारी है। करहल विधानसभा सीट से भाजपा प्रत्याशी है अनुजेश प्रताप यादव ने मंदिर में पूजा अर्चना की और भोलेनाथ का आशीर्वाद लिया। मां का आशीर्वाद लेकर निकले जनता का आशीर्वाद लेने और समाजवादी पार्टी से तेज प्रताप सिंह यादव और भाजपा प्रत्याशी अनुजेश प्रताप सिंह में कांटे की टक्कर बताई जा रही है। मुरादाबाद के कुंदरकी विधानसभा उपचुनाव में सपा उम्मीदवार हाजी रिजवान और पुलिसकर्मियों के बीच जमकर बहस हुई। हाजी रिजवान ने प्रशासन पर गंभीर आरोप लगाए और कहा कि गांव के अंदर चेक पोस्ट बनाए गए हैं और आधार कार्ड चेक किए जा रहे हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि 275 बूथों पर सपा के पोलिंग एजेंट को नहीं बैठने दिया गया और भाजपा प्रत्याशी की पर्चियों से ही वोट डाले जा रहे हैं। क्या प्रशासन पर लगे ये आरोप चुनावी प्रक्रिया पर सवाल खड़ा कर रहे हैं? और इसी के साथ फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।